राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद के केंद्रीय शैक्षिक प्रौद्योगिकी संस्थान द्वारा निर्मित प्रस्तुत है कक्षा दो के छात्रों के लिए कार्यक्रम स्वाद।
बढ़िया चाट वाला। चटपटी चाट वाला। मेरी चाट जायकेदार खाकर लेते सभी डकार। बच्चों के मन भाती है, बड़ों को भी ललचाती है। बढ़िया चाट वाला, चटपटी चाट वाला। इसमें आते सारे स्वाद, इसकी आती सबको याद। जायका ठीक बनाती है, तीस पैसे में आती है। बढ़िया चाट वाला, चटपटी चाट वाला, बढ़िया चाट वाला, चटपटी चाट वाला।
ए चाट वाले, एक पत्ता कितने का दोगे?
आओ आओ आओ, सब आओ। अमचूर वाला पत्ता पच्चीस पैसे का और नींबू वाला पत्ता तीस पैसे का।
क्यों भाई चाट वाले, अमचूर भी खट्टा होता है और नींबू भी। फिर नींबू वाला पत्ता पाँच पैसे महँगा क्यों देते हो?
अरे बाबूजी, नींबू अमचूर से महँगे जो मिलते हैं।
नहीं, हम तुम्हें एक पत्ते के पच्चीस पैसे ही देंगे। बनाओ एक पत्ता।
आप पच्चीस भी ना देना बाबूजी, चटपटी चाट का मज़ा लो।
अरे पानी पानी पानी, तुमने चाट बहुत तीखी बना दी। अब मैं तुम्हें बिल्कुल पैसे नहीं दूँगा।
भाई पैसे कौन मांग रहा है? चाट में डालो मीठी चटनी। ए, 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 ये। और लोगे?
अब बात बनी, पर ये खट्टी मीठी चटनी कैसे बनाई?
खट्टी चटनी में खट्टी चीज़ डाली इमली। इमली ना हो तो खटाई।
नींबू भी तो खट्टा होता है। अरे चाट वाले, और एक पत्ता बना दो, पर मेरे दांत में कुछ हो रहा है।
मेरी चाट से तो दांतों में कुछ नहीं होता। <laughs> तुमने इससे पहले ज़रूर कुछ खाया होगा जिससे दांत उतर रहे हैं।
तुम मेरी माँ को ना बताओ तो कहूँ।
हाँ कहो, माँ को नहीं बताऊँगा।
अपने दोस्तों के साथ मैं खेत में गया। वहाँ इमली के बहुत सारे पेड़ हैं। हम सबने इमली तोड़ी और खूब खाई।
हम्म खाई, खूब इमली खाई। ये तुम्हारे दांत खट्टी इमली ही खाने से उतर गए हैं। ज़्यादा खट्टी चीज़ खाने से ऐसा ही होता है। अब तुम मीठी चीज़ खाओ, दांत ठीक हो जाएँगे।
यानी बुरा खाऊं?
बूरा तो मीठा होता ही है, चीनी और गुड़ भी तो मीठा होता है। और कुछ ना मिले तो एक गन्ना ही चूस लेना, उसमें भी तो मीठा रस भरा होता है। और रसगुल्ला तो तुम खा नहीं सकते, हैं?
क्यों नहीं खा सकता? मीठे मीठे रसगुल्ले तो मुझे बहुत पसंद हैं।
<laughs> हाँ हाँ भाई, तुम क्यों नहीं खा सकते? बच्चों को खट्टी मीठी और चटपटी चीज़ें तो बहुत पसंद होती हैं। यानी वे इमली खाएँगे, कच्चे आम खाएँगे, आम पापड़ खाएँगे, रसगुल्ले रबड़ी खाएँगे, चूरन खाएँगे।
बस बस, दादाजी कहते हैं कि मीठी चीज़ें ज़्यादा खाने से पेट और दांत खराब हो जाते हैं।
हम्म, ये बात तो सही है। तो तुम फल क्यों नहीं खाते? कई तरह के फल मीठे होते हैं, जैसे सेब, संतरा, आम।
नहीं नहीं, ये मीठे ज़रूर होते हैं, पर इनका कोई भरोसा नहीं। कभी कभी बहुत खट्टे भी निकल जाते हैं। मुझे बहुत खट्टी चीज़ अच्छी नहीं लगती। हाँ, चटपटी हो तो अच्छी लगती है।
जैसे मेरी चाट है, इसमें इमली का खट्टा स्वाद है, गुड़ का मीठा और मिर्च का चरपरा स्वाद है। अमचूर डाल दो या नींबू निचोड़ दो, हर चीज़ खट्टी बन जाएगी। थोड़ा बूरा या गुड़ मिला दो, हर चीज़ में मीठा स्वाद आ जाएगा। मिर्च डाल दो तो चरपरा स्वाद हो जाएगा और उन सबको नमक के साथ मिला दो, आहा तो मज़ेदार चटपटा स्वाद बन जाएगा।
मीठी चीनी, मीठा गुड़, खट्टी इमली, खट्टा नींबू, एक खट्टा एक मीठा, दोनों को मिला दो बना खटमिठा। <laughs> चटपटा चूरन तो मैं घर में ही बना लेता हूँ। थोड़ा सा नमक, थोड़ी सी मिर्च, थोड़ा सा बूरा और थोड़ी सी खटाई मिलाई, बस चटपटा चूरन बन गया। वो मुझे बहुत पसंद है, मगर दादाजी उसे भी खाने को मना करते हैं।
क्यों?
वही पेट खराब, ऊपर से डॉक्टर का डर दिखाते हैं कि पेट खराब हो गया तो कड़वी दवा पीने को मिलेगी। चाट वाले मुझे कड़वी दवा बिल्कुल अच्छी नहीं लगती।
कड़वी दवा अच्छी किसे लगती है? मैं भी उसे बिल्कुल नहीं पी सकता। बिल्कुल ऐसी जैसे नीम की पत्तियाँ खा ली हो।
मुँह का स्वाद तो फिर खराब हो गया चाट वाले। कड़वी दवा का नाम सुनते ही सारा मज़ा खराब हो गया चाट का।
लाओ थोड़ा नींबू और डाल दूँ इसमें।
ओफो, थू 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 थू। ये नींबू था या नीम, सारा स्वाद कड़वा हो गया।
छोटे साहब, मैंने तो नींबू ही निचोड़ा था चाट में। ओहो लगता है इसके साथ में बीज भी चला गया और वही आप चबा गए।
नींबू का बीज वाह चाट वाले जी, इतने खट्टे नींबू का बीज इतना कड़वा कैसे हो सकता है? एकदम जैसे नीम।
नींबू का रस खट्टा होता है, मगर उसके बीज कड़वे होते हैं छोटे बाबू। नीम की पत्ती कड़वी होती है, उसकी कच्ची निबोली भी कड़वी होती है, मगर जब वो पक जाती है तो उसका गूदा जरा मीठा हो जाता है। गुठली फिर भी कड़वी ही रहती है। करेले का स्वाद भी कड़वा होता है। सब्ज़ी बनाने से पहले तभी तो उसे नमक लगा कर रखते हैं।
इससे उसका कड़वापन निकल जाता है।
अजब तमाशा है।
अच्छा छोटे बाबू, तुमने आम तो खाया ही होगा। कैसा होता है?
आम तो मीठा होता है।
मगर कच्चा आम हमेशा खट्टा होता है। मीठा वो पकने के बाद होता है। जब कच्चे आम का तरह तरह के मसालों में अचार डाल दिया जाता है तो वो चटपटा लगता है। <laughs> है ना?
मेरे मुँह में पानी आ गया चाट वाले। एक पत्ता और बना दो ना।
लो जी, कितने पैसे वाला बनाऊँ? है पच्चीस पैसे वाला?
मगर मेरे पास तो सिर्फ़ पंद्रह पैसे ही हैं।
तब तो मुश्किल है बाबूजी। तुम्हें पंद्रह पैसे में पत्ता बनाकर दे दिया तो यहाँ बैठे सभी लोग पंद्रह पंद्रह पैसे ही देंगे पत्तों के। बड़ा घाटा रहेगा इस सौदे में।
दे दो ना चाट वाले, मैं किसी से कहूँगा थोड़ी ही। चलो नींबू मत डालना, इमली का खट्टा पानी ही डाल देना, मीठी चटनी भी मत डालना।
तुमने तो परेशानी में डाल दिया छोटे बाबू।
जल्दी से एक पत्ता बना दो ना।
ठहरो ठहरो, मुझे सोचने तो दो कि पंद्रह पैसे वाला पत्ता कौन सा बनाऊँ। हाँ, खीरे की चाट बना दूँ,
नहीं नहीं, खीरा नहीं, वह भी कभी कभी कड़वा निकलता है।
मगर मेरा खीरा एकदम मीठा है। ये लो, चक्कर देखो,
अरे ये ना मीठा है ना कड़वा, यह तो एकदम खट्टा है चाट वाले जी।
ये लो, और सुनो, खीरा भी कभी खट्टा होता है।
लो चखो।
खीरा खट्टा क्यों हुआ वो बताओ। अरे भाई, खीरे पर मैंने नींबू निचोड़ा तो खीरा हो गया खट्टा।
चाट वाले जी, आप तो स्वादों के बारे में जानते ही होंगे, बताओ तो सही। खट्टा, मीठा, कड़वा और चरपरे के अलावा भी कोई स्वाद होता है?
अरे छोटे बाबू, आपने भली कही।
दुनिया में हर खाने की चीज़ का स्वाद अलग अलग होता है। तुमने वो गीत सुना है? अरे वो स्वादों का।
नहीं तो तुम्हें आता है क्या?
हाँ हाँ <laughs> कुछ कुछ आता है। मैं मैं सुनाने की कोशिश करता हूँ। लो, सुनो। बूरा मीठा चीनी मीठी गुड़ भी मीठा होता है। बूरा मीठा चीनी मीठी गुड़ भी मीठा होता है। नींबू खट्टा नींबू खट्टा, इमली खट्टी, कमरख खट्टा होता है। कड़वा होता नीम चरपरी होती मिर्च हरी या लाल। सारे स्वाद मिले तो बनता स्वाद चटपटा करे कमाल। सारे स्वाद मिले तो बनता स्वाद चटपटा करे कमाल। बढ़िया चाट वाला, चटपटी चाट वाला, बढ़िया चाट वाला, चटपटी चाट वाला।